नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ होली में बनाए जाने वाले खास शक्कर का हार। इसे गुजराती में आयड़ा या फिर हायड़ा भी कहा जाता है। ये देखिए, सिर्फ और सिर्फ शक्कर और पानी में से बनाया जाता है और होली पर आपको मार्केट में ये काफ़ी दिखने को मिलेगा। उसके लिए देखिए, ये जो शक्कर का हार बनाना है ना, तो यहाँ पर इस तरह से मोल्ड होने चाहिए सिलिकॉन के, या फिर छोटी-छोटी आप कटोरियाँ भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये मोल्ड है, हम इस तरह से जैसे हार का शेप होता है ना, वैसे हम ये रख देंगे और एक मोटा सा धागा लेंगे और ये देखिए हर मोल्ड के बीच में इस तरह से ये धागे को रख देंगे। देख सकते हैं इस तरह से मैंने कर लिया और ये स्टेप आपको पहले से ही कर देना है। उसके बाद गैस को ऑन कर लेना है और एक बर्तन रख देना है। इसमें हमें डालना है आधा कप चीनी और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे तीन से चार चम्मच जितना पानी। और आंच को बिल्कुल मध्यम रखना है, यानी कि बिल्कुल लो फ्लेम रखिएगा। लगातार चलाते जाओ और पकाते जाए ऐसे। आप देखेंगे धीरे धीरे जो है ना चीनी पानी में घुलना शुरू हो गई है। जैसे ही चीनी घुल जाए ना, मतलब मेल्ट हो जाए पानी के अंदर, फिर बिल्कुल धीमी आंच पर इसे पकाते रहना है लगभग दो से तीन मिनट के लिए। अब इसे चेक कैसे करना है, देखिए एक प्लेट या कटोरी ले ले, उसमें थोड़ा सा एक बूंद डाल के देखिए, देखिए ये आसानी से नीचे नहीं आ रहा है, मतलब ये तैयार है। अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। इसे लगातार चलाते जाए, ये इस तरह से फूल जाएगा। अब इसको है ना आपको तुरंत ही डाल देना ये मोल्ड के अंदर, या अगर आपने कटोरियाँ ली है तो कटोरी के अंदर देखिए एकदम बीच में डालना ताकि धागा बीच में आ जाए। इस तरह से सारे में डाल दिया। अब इसे हम दस से पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे इधर ही। दस से पंद्रह मिनट के बाद आप देखेंगे कि ये अच्छे से जम गई है, आसानी से जम जाती है। लीजिए तैयार है एकदम बढ़िया से ये शक्कर का हार, वो भी होली पर। इसे क्या करते हैं ना कि पहनते हैं पहले, देखिए जो धागे हैं ना इसके दोनों किनारों पर एक गांठ लगा ले, इसे पहनते हैं और खाते भी रहते हैं, मतलब अच्छा लगता है। ये शक्कर का हार आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाना बहुत ही आसान है, तो ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स बताएं कैसी लगी आपको ये वीडियो। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।